प्रदेश में कोरोना पॉजिटिव का ग्राफ दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। लॉकडाउन में खुली खाद्य और मेडिकल सहित जरूरी सेवाओं से जुड़े दुकानदारों में संक्रमण फैलना शुरू हो गया है। ऑल Rajasthan दुकानदार महासंघ का कहना है कि इससे प्रदेश भर के तमाम दुकानदार खासा चिंतित हैं। ऐसे में दुकानदारों ने मोदी सरकार से स्क्रीनिंग के लिए थर्मल गन और विशेष ट्रेनिंग दिए जाने की मांग की है। संघ के प्रदेशाध्यक्ष किशोर टांक ने चार करोड़ दुकानदारों को कोरोना की स्क्रीनिंग के लिए थर्मल गन दिए जाने पर ही व्यापार शुरू किए जाने की बात कही है। हालाँकि टांक ने कहा कि बजट के अभाव में सरकार अगर थर्मल गन नहीं दे सकती है तो दुकानदार अपने निजी खर्चे पर ये थर्मल गन लेकर तैयार हैं, लेकिन जीएसटी पे के दौरान थर्मल गन की राशि की कटौती करें। आपको बता दें कि ऑल Rajasthan दुकानदार महासंघ के तहत सभी दुकानदार मोदी सरकार से व्यापारियों की सुरक्षा को लेकर लगातार सोशल मीडिया के जरिए अपनी गुहार लगा रहे हैं।
देश की अर्थव्यवस्था को वापस पटरी पे लाना है और कोरोना को देश से भगाना है। उसमें हम ये चाहते हैं कि देश के चार करोड़ छोटे व्यापारी, आप उन्हों, आप उन्हें कोरोना के वॉलंटियर बनाइए, आप उन्हें प्रशिक्षण दीजिए और उनको टेम्परेचर गन दीजिए। जैसे ही आप लॉकडाउन हटाएँगे, ये सारे पब्लिक जो निकल के बाहर आएगी, दुकानदार जब इनके यहाँ माल खरीदने आएगी पब्लिक, तो वो उस टेम्परेचर गन से उनका टेम्परेचर देखेंगे। यदि अधिक होता है टेम्परेचर तो तुरंत उसको हॉस्पिटल भेजने की व्यवस्था वो दुकानदार करेगा। और दुकानदार ना कह के उसको आप जो है कोरोना वॉलंटियर कहें। देश में चार करोड़ लोग हैं, अगर चार करोड़ लोग देश की जनता का जगह जगह टेम्परेचर लेके और जो संदिग्ध हैं उनको हॉस्पिटल भिजवाते हैं, तो ये एक देश की बहुत बड़ी।